फरुखाबाद रिपोर्ट लोक आस्था का पर छटका तेवार धूमधाम के साथ मनाया जा रहा है हजारों की संक्या में लोग पांचाल घाट गंगा तड़ पर पूजा अर्चना करने के लिए पहुझे अस्था चल की और जा रहे सूरे को अर्ग देकर महिलाएं ने की पूजा अर्चना भगवान कार्ट के की पत्नी की जुद में छटी मैया की पूजा पर जाते हैं और भगवान सुरु देव की संदान प्रद के लिए पूजा अर्चना की जाती है कादरी गेट थाना छेत्र के पांचाल घाट गंगा का मामला दिन काब डेत्र के प्रेत्र का इंख मढगं मला कर दोस्किष्ट्ट्ट्ट्ट खजर के टुड़ार को जोपन में पुड़ाने को पाला मेंगा तर गया रखाया को जाण सेहाँ हैं मुझें को कि नच्टी ए्यारा को जोंगे भाया जोगने हैं तब वही जाते हे दम विला उस सद्पीवी अजर मिला तब वही जाते हे दम विला घा जीर्दुन दो रहा हें देहा कर दो हम और झारीम जाते हे क्जा मिला कि अब नाम क्या सुमंजी आच छट पर्व है आस्ता चल की वह सूर्य भगवान को अर्ग दिया है कि अब लान कितने दिन रहता और कितनी आस्ता है चट मैं अब अच्छा लगता है और हमारे गर में दून दाम से बनाते हैं आज संध्या का अरग रगा है और हमने आया यहां देखा में बहुत अच्छा लगा और हमें सबसे जाद अच्छी अच्छी सब को अरग देते भी अच्छा लगा और तका उने कहां से बिलॉग करते हैं बोट अच्छ पूजा का पर्व है लोकास्ता का पर्व है किस तरह की सुक्षा विवस्ता रही है लोग पिष्टा लगाई गया है जो अन्य पूलिस बाद है उसे लगाए गया है ताकि नहीं दीखे और पारी ने जाने पाई उसके वाद एक विसिल से लगाया गया है था आप अचार जी आज छटपर्व है दूंदाम से पूजा आचना कोई है गंगा काटपर्व क्या मानता है क्यों मनाएं चटपर्व एक महापर्व है कि कई सएकुनों बरसों से मनाया चला जा रहा है यह बिहार से विशेश रूप से प्रानम हुआ जो कि आज पूरे देश नहीं पूरे विदेश की बात करें इंटरनेशनल इस तरपर आज के दिन मनाया जाता है इसमें विशेश रूप से छट महिया जो है स्वामी कार्ति के भरवान की पत्नी है उनका पूजन अर्चन होता है और इसमें माताय निर्द्रत रहकर अपने आप पूरी सुद्धता के साथ अन वगरा धुलकर उसको पूट कर पीस कर बिंजन बनाती है उसके माध्धम से आ परव के बीचे क्यों बनाया जाता है अगर परव की बात करें तो विहार से प्रारमगवा भवान सुर्ण नाराण के लिए विशेश रूप से रहा जाता है और छटी मैया जो है संतान देने वाली विशेश रूप से हैं इसलिए उनकी व्रद्धी के लिए अपने परवार कि सुख समर्दी के लिए आए रहा है